कि वानराज बधाई हो रानी अंजना ने पुत्र को जन्म दिया है तुम्हेंने बढ़ाई है रानी को जाकर कहो कि हम उन्हें बढ़ाई दने आ रहे हैं जै जै है के सरिकुल भूशन जै जै है अकुलित बल्धान जै शिवुते एका दशुरुत्र जै अंजनी पुत्र पवन सुत्य नामा कोटी मनोच परास्त करे तब रूप अनुप है पूरा निकामा दर्शन करके सफल भाई नैना जी चरनों में कोटी प्रानामा दर्शन करके सफल भाई नैना जी चरनों में कोटी प्रानामा कितना बलशाली है मेरा पुत्र कैसी फुबूदकार कर रहा है अंजना इसकी फुबूदकार बता रही है कि हमारा पुत्र महा बलशाली और महा प्राकर भी होगा कितने कि यह किसी से भेवीतफ नहीं होगा सब आपके कहने का ताठ पर यहें प्रहुता कि रावन के यहाँ भुत्र का जन्द और केसरी के यहाँ महादेव सिवशंकर के अन्शावतार का जन्द प्रभु ने स्रिष्टी का संतुलन बनाए रखने के लिए किया है हाँ वक्स, एक और राक्ष सी शक्ति और दूसरी और धैरिक शक्तिता उदय होगा, फ्रमान है इस बात। इन्तु ये संतुलन को रावन और खुमकरून के जन्व सही बिगड़ दया थे। नहीं वक्स, उनके जन्म से नहीं, ये संतुलन बिगड़ा है, जबसे रावन के मन में आशुरी महत्वा का अंच्छा उत्पन हुए जबसे अहंकार उसके सर चड़ कर बोलने लगा, अब तो अवतार लेंगे साक्षा अब लगे, उस अहंकारी का नाश करने के लिए, और रा सारी के अंशा उतार क्या करेंगे, इन्होंने जन भी लिया है, प्रभू की सहायता करने के लिए, ये सहायता करेंगे प्रभू की, केसरी और अंजना के पुत्र, इन्हीं साधारन वानर वत समझो ना रख, अभी पांच वर्ष की आयू नहीं हुई इनकी और देखो, कैसे परिचय देने जा रहे हैं, देखो ना रख, अरे क्या कर रहे हूँ, ना रायन, ना रायन, एक पांच वर्ष के बच्चे में इतनी शक्ती, मैंने कहा था ना, शिव जी के अन्शावतार है, अपनी शक्ती का परिचय आवश्य करवाएंगी तुन लोग को, मैं कहता हूँ, मुझे भूख नभी है, मुझे खाना दो, तुम बच्पन से ही ऐसा करते हूँ, खाने के बाद फिर और खाना मांगते हूँ, यदि मेरा पेट्री ही मरता, तुम मैं क्या करूँ, नहीं, भेर से तुम्हें खाना नहीं मिलेगा, तो फिर ठीक है, अरे कहां जा रहे हो, मुझे पता है, तुम्हें बोजन बनाने में आलस आता है, मैं फ़र लोड़के खाता हूँ, अरे रुको, महराज, महरानी हाँ, ये फल अवश्य स्वादिष्ट होगा, पुत्र, रुक जाओ, पुत्र, रुक जाओ, पुत्र, मेरी बात सुना, पुत्र, रुक जाओ, मेरी बात सुना, पुत्र, तुम सहां जा रहे हो, लाटाओ, पुत्र, लाटाओ, पुत्र, रुक जाओ, पुत्र, रुक जाओ, स्वामी, स्वामी उसे रोकिये, अपने पुत्र की रक्षे कीजिए, स्वामी, रक्षे कीजिए, आप माहादेर ए महादेवादी देर हमारा पुतराब के अशिरवाद की देल है इसकी रख सकी दे महादेर इसकी रख सकी देल आप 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 कि आप अ आप आप कि आप अघंव कि अ यह अगोग्त दो बहुत समीन जारा है सूरी देव के और उनके देज का उस पर सरावी पुढ़ाओ नहीं पड़ रहा है साथ्षात पुद्रकुब को क्या पुवाद को सकता है सूरे तो क्या वो सूरी देव तक पहुंचाएगा है कि कौन हो सकता है जो सूरी देव के देश से भी भैबीत नहीं यह रावन की माया तो नहीं यह यह माया है तो इस पर प्रतिबंद लगा यह देवेंद्र कि ऐसा दृष्ष तो कि यह कभी देखने को नहीं मिलने वाला पितामा तो यह जारे सूरी देव का क्या होगा कि यह वश्री को मायावी बालक है मैं रावन के इस प्रयास को सभल ही होने देगा तो सुरी देव शिष्टी के मूल आधार शक्ति है तावर की आद्वी माया उसका विनास नहीं कर सकती है अ परदैसे ना बचाईएंग देव इंद्र बचाईएंग शुर्देव को बचाईएंग हाएंग आजू देवेंद्र ये आपने क्या किया पाउन पुतु पर बज्टर चला दिया मैं इसी पल संपूर्ण सुष्टी की वायू रोक रहा हूं कि अब स्रिष्टी की वायू रोकती है अब स्रिष्टी का क्या होगा विधाता क्या अब स्रिष्टी निर्जीव हो जाएगी प्रौ रोड़क है क्या होग पही हुआल फ्सक्राओ फ्सक्तін और क्या हुआा लिए बडी ये ये जोजु हाएगी क्या हुआ पर्जू प्सक्टिप मोद्टास वाण क्या हुआल प्सक्त प्सके ये ये वद्दृ। मुझे क्षमा की जी मेरे वज्ञ प्रहार की कारण वायू देव ने क्रोधित होकर संपूर्ण सिष्टी की वायू रोग दिये मुझसे भूल होगी पितामा मुझसे भूल होगी देवें के श्री नंदन साक्षा महादेव के अंश है भोले नात के आदेश से ही गुद्र और वायू देव ने एक प्राण होकार अंजना के गर्भ में प्रुरिश्ट किया थी इसलिए अंजना का पुत्र एक अर्थ से पवन पुत्र दिया है वायू देव के ग्रोध को हम कैसे शाप करेंगे शिष्टि वासियों की रक्षा का उपाय बताईए प्रपुत्र देवें के वायू देव से चमय आच्टर करेंगे अंजना सुद्र वेश्री नंदन को अभैतो वर्दान को वायू देव शांत हो जानीगे ना राया, ना राया वायू देव मैं आपसे ख्रमा याचना करना है आपके दंड का अधिकारी मैं आप तो सारी स्रिष्टी को दंड दे रहेंगे कृप्या मेरी भूर को ख्रमा करें वायू देव जब तक केश्री नंदन स्वस्त नहीं हो जाता मेरा ख्रोध शांत नहीं होगा देवेंत्र नारायन नारायन ये स्री नंदन तो स्वस्ती है वायू देव उठो केश्री नंदन यदि मैं प्रभू की भक्ती सच्चे मन से करता हूँ तो हे केश्री नंदन उठिये उठिये केश्री नंदन उठिये अंजनासुत उठिये उठिये अंजनासुत उठिये नारायन नारायन देवेंद्र के वजर का प्रहार इस बच्चे की हनूर अर्थात ठोड़ी पर हुआ है इसलिए बालक जगत में हनुमान के नाम से प्रसिद्ध होगा मैं यम्राज इस बालक को अम्रत्व प्रदान करता हूं इसे मेरा मृत्य उपाश कभी नहीं मानेगा अजय के वाईव देव वानराज केशरी अजय के महारानी अंजना देवेंद्र इस बालक को वर्द देता हूं कि ये वजर के भेंद कर प्रहार को भी सहजी जहन कर लेगा ये वजर्दे ही होगा वायुदेव अब तो अपना क्रोध शान्त कर लेजिए हाँ देवर्शी नारा यड नारा यड देवेंद्र मुझे ख्षमा कर दीचे ख्षमा तो मुझे मांगनी है धर्मान से प्रणाम पिताश्री कल्यान वस्तू पुत्र नारत बड़े उत्तीजित लग रहे हो मैं तो सेत्व में चकित रह गया एक शब्द भी नहीं बोल सका जब मैंने हनुमान को सूरी देव को पकड़ते और अपने मुझ में डालते देखा पिताश्री अगरी देव से भी अधिक दहाक है सूरी और हनुमान पर उसका प्रभाद नहीं नहारायन नहारायन भगवान की इस लीला रू एक संदेश छिपा है वक्स संदेश किसके लिए लंकापति रावन के लिए उसे ये दर्शाया गया है कि जो सूरी देव जैसे तेज वलाय को निगल सकता है उसके समुक रावन का तेज उसका बल क्या महत्व रखता है किन्तु विधाता क्या रावन इस संकेत को समझेगा और दूसरी बात सभी देवकाओं ने जो हनुमान को अपनी ओर से अस्त्र शस्त्रादी के साथ वर्दान देकर उसे अधिक सामर्त शाली बना दिया है वो कहीं बालक हनुमान को बहका न दे अथवा उसे अहंकारी न बना दे नारत हनुमान का अवतार एक निश्चित उर्देश्चि को सामने रखकर ही वुआ है अता है, शक्ति शाली तो वो चाहिए ही, किन तु उसकी अमित शक्ति, उसे निश्चल नहीं बैठने देए, आप सक्ति कह रहे हैं, देखिये न, उनकी शक्ति का खुला प्रदर्शन यहीं सब मैं दोरा मां जाते हैं, और चाहिके रहे हैं, आज जो में जाती हैं, जेज़े से नकी बैठने खुला हैं, जेजेशे से न, उनकी कहां से भिछाएं? प्लाओ आपласт करणऑ थे जामुटरा स सकतीक जोजी हो त जा रहा टांफ जाग झागा कि अजगी हुर यहरा बैर टेoffने अनदी त यइदा हो टा घाम है आले, आले, आले! आले, आले, आले! हुई है मुझसे कोई भूल हुई भूल कि मैं बताती हो तुम्हारी भूल क्या हुई रुको यहां पर आज से तुम कहीं भी बाहर नहीं जाओगे क्यों बाहर नहीं जाओगा तो प्रभु के दर्शन कैसे होंगे प्रभु के दर्शन हां मैया उनकी सेवा के लिए ही तुम्हें जन्मा हूँ कौन प्रभु किसकी सेवा के बात कर रहे हो तुम हनुमान तुम तो स्वयम महादेव शिवशंकर का साक्षात आशिरवाद हो अन्यथा सूर्य देव को कोई निकल सकता है दिवेंद्र स्वयम देवताओं के साथ तुम्हारे दर्शनों के रिए यहां उपस्थित हुए थे मैं तुम्हारे मा होते हुए भी यह नहीं जानती पुत्र कि तुम कौन हो क्या मुझे तुम अपना सत्य स्वरूप नहीं दिखाओगे माताश्री मेरा सत्य स्वरूप देखकर आप भैभीत हो जाएंगी नहीं होंगी भैभीत अच्छा तो यह देखो पैस पैस पुत्र यह तुम्हारा सत्य स्वरूप सच्मुच बहुत डरावना है मैया ब्रम्हान को रावन के भैसे मुप्त करने के लिए भगबान श्रीराम के रूप में अवतार लेने वाले हैं श्रीराम की सेवा करने के लिए ही तो मैंने प्रित्वी लोग पर चनम लिया है तुमने मेरी कोक को धन्य कर दिया पुत्र तुमने मात्रित्व का गौरव बढ़ा दिया मातेश्वरी अब आप मेरे इस सत्य स्वरूप को भूल कर मुझे अपना पुत्र ही समझें अपना तुमस्राइव त्रेश पत्रित्वित्त्वन लिए अपना मुझे व्हां अव्म ज्ल-ज्ल-ज्ल-ज्ल अगने साहा ओम जोल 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 अगने स्वाहा ओम जोल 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 अगने स्वाहा ओम जोल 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 अगने स्वाहा ओम जोल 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 अगने स्वाहा हनुमान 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 अपनी शक्ति और सामर्थ का तुम व्यर्थ प्रयोक कर रहे हो कोई शक्ति और सामर्थ तुम्हें याद नहीं रहेगा यह मेरा श्राप है जब तक तक तुम्हें स्मर्ण नहीं कराये जाएगा तुम अपनी शक्ति और सामर्थ भूले रहोगी पंदेरा रिशी के शुराब के बाद अपनी शक्ति का ज्यान देखा इस बीच राक्षा जराज रावल के अध्याचार इतने बढ़ गए कि स्रिष्टी त्राहे त्राहे बुखार उठी देवर्शी नारत से ये देखा नहीं गया और वो स्रिष्टी की करोला में बुपार लेकर त्री देवों की शरल कैए झाल